Hello friends, welcome to this channel. आज की इस वीडियो में हम hpu bed 2023 के एंट्रेंस टेस्ट के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। हम इसके ओनली मैथ और रीजनिंग सेक्शन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 71 क्वेश्चन है, द नंबर पाई इज, तो पाई कौन सा नंबर है? ये रैशनल नंबर है, ये अपरिमेय संख्या है। 72 क्वेश्चन में क्या है, S C D T E F U G H और नेक्स्ट टर्म क्या होगी, इसको फिल करना हमने। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एस है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे यू, तो यहाँ पे क्या आएगा वी। उसके बाद यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी नहीं है, डी को छोड़ के ई है। उसके बाद ई को छोड़ के एफ नहीं है और जी है, तो जी के बाद एच को छोड़ के क्या आएगा आई। उसके बाद क्या है D E F F G H H I J, मतलब आई को छोड़ के जे आएगा। तो कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन सी सही है। Which word does not belong to others, तो यहाँ पे देखो भाई, यहाँ पे इंच है, यहाँ पे ऑन्स, यहाँ पे सेंटीमीटर, यहाँ पे यार्ड। अब आप देखेंगे कि इंच, सेंटीमीटर और यार्ड तीनों एरिया की यूनिट है, ठीक है, और ऑन्स जो है ये वेट की यूनिट है। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। यहाँ पे क्या है, साउंड कैकोफोनी इससे रिलेटेड है, तो कौन सा वर्ड यहाँ पे एक दूसरे से रिलेटेड है? ध्वनि, कर्कश ध्वनि, मतलब एक डिस्टॉर्टेड साउंड है। अब यहाँ पे गंध, बदबू, मतलब गंध सिंपल एक गंध है, लेकिन बदबू क्या है, दुर्गंध है। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 74 है, देहाती ग्रामीण मीन्स पेस्टोरल एंड रूरल, मतलब इसका वो उल्टा बताया गया, तो मतलब महानगरीय शहरी, मतलब महानगर बड़े नगर और शहरी छोटे नगर वाले, तो ऑप्शन ए सही है। इसमें क्या करना हमने, यहाँ पे हमारे पास एक टेबल दिया हुआ है, इसमें हमारे पास अलग अलग ईयर्स के लिए वैल्यूज दी हुई हैं। तो हमने क्या करना है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखते हैं। 76 क्वेश्चन क्या है, the total number of candidates qualified from all states together in 1997 is approximately what percent, uh, what percent of the total number of candidates qualified from all the states together in 1998। Means हमने क्या करना है, हमने 1997 में जितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए हैं उनकी रेशो निकालनी है 1998 के रिस्पेक्ट में। मतलब अभी 1997 में ये कैंडिडेट पूरे क्वालिफाई हुए हैं, तो इन सबको ऐड करना है बटा इन सबको ऐड करना है, उन दोनों को डिवाइड करना है। मतलब जो इनको ऐड करेंगे उसकी वैल्यू हमारे पास क्या होगी, इकतालीस सौ साठ तीस को ऐड करने के बाद और डिवाइडेड बाई जो 1998 के हैं इनको ऐड करने पे क्या आता है 5230। तो इसकी अप्रोक्स परसेंट, परसेंटेज आती है 79.54, जो कि अप्रोक्सीमेटली 80% के इक्वल है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन सी राइट आंसर है।
इस पैसेज का अगला क्वेश्चन क्या है, what is the average candidates who appeared from state Q during the given years. तो यहाँ पे सारे ईयर्स में जो क्यू में है उसमें कितने कैंडिडेट अपीयर हुए हैं, अपीयर ओनली, मतलब जो फर्स्ट सेल है यहाँ पे ना अपीयर वाली, इसको लेना है हमने, इन इनको लेना है, जो अपीयर वाली सेल है इनको सबको ऐड करना है और डिवाइडेड बाई फाइव कर देना है। तो इनको ऐड करने पे क्या आता है हमारे पास four four nine five zero divided by five करेंगे तो, तो हमारे पास वैल्यू आएगी एट नाइन नाइन ज़ीरो। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी सही है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट क्या है हमारे पास, in which of the given years the number of candidates appeared from state P has maximum percentage of qualified candidates. तो हमने इसमें क्या करना है, इंडिविजुअल परसेंटेज निकालनी है। पर हम पहले देख लेते हैं हम यहाँ पे कौन से ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन नाइनटीन नाइन्टी सेवन दिया है, एट दिया है, नाइन और टू थाउजेंड वन। तो हमने टू थाउजेंड वाली परसेंटेज रहने देनी है। तो मैंने इसको कैलकुलेट किया था, तो हमारे पास इंडिविजुअल परसेंटेज परसेंटेज क्या आती है, नाइन्टी सेवन में आएगी हमारे पास twelve point one percent, ninety eight में क्या आती है इलेवन पॉइंट फाइव, नाइन्टी नाइन में आती है इलेवन पॉइंट फोर एंड टू थाउजेंड वन में आती है ट्वेल्व पॉइंट एट परसेंट। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी। सेवेंटी नाइन क्वेश्चन क्या है, what is the percentage of candidates qualified from state N for all the years together over the candidates appeared from state N during all the years together. मतलब क्या है कि हमने क्या निकालना है, जो स्टेट एन के जो कैंडिडेट्स है ना, जैसे ये स्टेट एन है, इसमें हर साल में कितने कैंडिडेट अपीयर हुए हैं उनको ऐड करना है, और सारे साल में कितने क्वालिफाइड हुए हैं उनको ऐड करना है, उसका रेशो निकालना है। जैसे क्वालिफाइड को ऐड करते पहले, तो क्वालिफाइड को ऐड करने के बाद हमारे पास क्या आता है फोर एट वन ज़ीरो, मतलब ये हमने इनको ऐड किया है जो जो कैंडिडेट एन में क्वालिफाइड हुए हैं हर साल में। उसके बाद जो टोटल अपीयर हुए हैं हर साल जितने अपीयर हुए कैंडिडेट, जैसे ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, इसको इसमें नाइन्टी टू हंड्रेड जोड़ना है, इसमें ये सारे मतलब जोड़ देना है, इसको सबको ऐड करना है, तो क्या आएगा हमारे पास फोर थ्री वन फाइव ज़ीरो। तो इसको जब डिवाइड करके निकालेंगे तो हमारे पास परसेंटेज आएगी इलेवन पॉइंट वन फाइव परसेंट अप्रोक्स। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी सही है।
एट्टी क्वेश्चन क्या है, the percentage of total number of qualified candidates to the total number of appeared candidates among all the five states in 1999। तो हमने सबसे पहले यहाँ पे 1999 स्टेट दिया, तो 1999 पे फोकस करो ओनली, ठीक है। अब इसमें क्या पूछा है, percentage of total qualified candidates, qualified candidates कौन से, ये वाले, to the total number of appeared candidates, appeared candidates से ये वाले, मतलब इस रो को ऐड कर, सॉरी इस कॉलम को ऐड करना है और इस कॉलम को ऐड करना है और इनको डिवाइड करना है। जैसे इस कॉलम को ऐड करेंगे तो इस कॉलम को ऐड करने के बाद हमारे पास क्या आता है, four nine nine zero, four nine nine zero divided by इस कॉलम को ऐड करने के बाद क्या आता है हमारे पास, फोर टू वन फाइव जीरो। तो परसेंटेज के लिए क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड, तो हमारे पास क्या आएगा, इलेवन पॉइंट एट फोर परसेंटेज। जितने मैंने पहले ये पिछले परसेंटेज वाले किए उसमें इंटू हंड्रेड करना है हमने सब में, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, question number eighty one, find the next number in the sequence. तो इस सीक्वेंस में हमने अगला नंबर निकालना है, तो हम पहले इसको एनालाइज करते हैं। इसमें क्या है, जैसे ये देखो ये सीरीज एकदम से बढ़ नहीं रही है, मतलब ग्रेजुअली इंक्रीज हो रही है। तो जब ग्रेजुअली इंक्रीज होती है तो उसमें एडिशन वाला रूल होता है। जैसे यहाँ पे देखो इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, नौ से चार गए तो पाँच आ गए। यहाँ पे कितने का इंक्रीज हुआ है, नौ और छः पंद्रह, छः का इंक्रीज हुआ है। यहाँ पे सात का होगा, यहाँ पे आठ का, तो नेक्स्ट में कितने का होगा, नौ का। मतलब ये अगर यहाँ पे एक सौ तीस है तो एक सौ उनतालीस हो जाएगा, मतलब ऑप्शन सी सही आंसर है। एटी टू है, find the next number in the sequence. तो इसमें सीक्वेंस दी हमारे पास तीन, छः, नौ, तीस और एक सौ सत्रह। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो ये धीरे धीरे बढ़ रही है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एकदम से बढ़ गई और यहाँ पे तो बहुत ही हाई हो गई, ठीक है। तो हम इसमें ऐसी सीरीज में क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होता है कोई। तो जैसे यहाँ पे नहीं बढ़ रही है, थोड़ी बढ़ रही है, जैसे इंटू वन किया होगा ना यहाँ पे, तभी तीन आ गया तो इसमें तीन जोड़ दिया होगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या किया होगा, अब ये छः है, जैसे जैसे छः है ना, तो अब यहाँ पे देखो यहाँ पे प्लस तीन किया तो यहाँ पे माइनस तीन का लॉजिक लग जाता है। जैसे इंटू टू करके माइनस तीन हो जाएगा, छः दूनी बारह और तीन गए नौ आ गए। अब यहाँ पे इंटू टू है, यहाँ पे इंटू वन है, यहाँ पे इंटू टू है, तो यहाँ पे इंटू थ्री होगा, मतलब इंटू थ्री करेंगे और यहाँ पे प्लस माइनस है तो प्लस कर देंगे, तो कितना होगा सत्ताईस और तीन तीस। अब यहाँ पे अगर प्लस है तो यहाँ पे माइनस होगा और यहाँ पे इंटू फोर होगा, जैसे इंटू फोर कर देंगे माइनस तीन कर देंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, कितना आ गया एक सौ सत्रह। अब नेक्स्ट में क्या लॉजिक होगा, इसको इंटू फाइव करेंगे और प्लस तीन कर देंगे तो हमारे पास इससे वैल्यू आती है एक सौ सत्रह को पाँच से गुणा करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास पाँच सौ पचासी आएगा, फाइव एटी फाइव, और उसमें प्लस थ्री ऐड करेंगे तो फाइव एटी एट आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी सही है।
क्वेश्चन नंबर 83 है, a baby crawls 12 feet towards the east and then 4 feet towards the south, he then crawls 9 feet towards west and how far, uh, how far is he from the initial position. तो हम इसमें पहले डायरेक्शन ले लेते हैं, जैसे ईस्ट ले लिया, ये वेस्ट ले लिया, ये नॉर्थ ले लिया और साउथ जो होता है वो राइट डायरेक्शन में होता है, राइट हैंड साइड में। तो पहले क्या बोला है, ये baby crawls 12 feet towards the east, तो 12 फीट जाता है ईस्ट की तरफ। तो मान लो बेबी यहाँ पे है तो यहाँ पे जाएगा ईस्ट की तरफ 12 फीट, तो इसको हम 12 ले लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, then 4 feet towards the south, तो 4 फीट साउथ की तरफ जाता है, मतलब यहाँ पे 4 साउथ की तरफ ले लिया, ठीक है। उसके बाद कहाँ जाता है, he then crawls 9 feet towards west, अब वेस्ट की तरफ जाता है 9 फीट, यहाँ पे टोटल 12 है तो हम इसको थोड़ा पीछे ले लेंगे यहाँ तक, तो ये 9 आ गया यहाँ पे, ठीक है। How far is he from his initial position, तो इनिशियल पोजीशन ये थी ना यहाँ पे, तो कितनी दूरी पे है यहाँ से, ये, ये होगी दूरी, ठीक है, ये डिस्टेंस होगा, तो ये डिस्टेंस हमने निकालना है। तो ये तो पाइथागोरस से निकलेगा। अब, अब ये देखो ये 4 है तो ये भी पैरेलल है तो ये 4 ही होगा ना, और ये, ये 12 है, ये 9 है, तो ये कितना होगा 3, 9 और 3 12, तब इक्वल होगा ना। तो इससे पाइथागोरस लाएगा तो क्या आएगा, मान लो इसको ए मान लो, इसको सी मान लो, तो ए सी क्या हो जाएगा, अंडर रूट 4 का स्क्वायर प्लस 3 का square, means under root of, uh, 16 plus 9, तो अंडर रूट 25 हो जाएगा, और अंडर रूट 25 कितना होता है 5, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। 84 क्वेश्चन क्या है, if Reena says Anjali's father Raman is the only son of my father in law Ramanand, then how is Piyu who is the sister of Anjali related to Ramanand. तो हमने क्या करना है, अब ये बात कौन कर रही है, पहले रीना बोल रही है, ठीक है, तो रीना को लिख लेते हैं यहाँ पे साइड में, रीना क्या बोल रही है ये, अंजलि's फादर रमन, अंजलि का फादर कौन है, रमन, तो इसको अंजलि लिख लेते हैं यहाँ पे, और इसका फादर है रमन, ठीक है, तो इसको इधर लिख लेते हैं रमन, तो रमन को प्लस साइन देते हैं क्योंकि ये मेल है, अंजलि फीमेल है, तो इसको माइनस देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, is the only son of my father in law Ramanand, तो ओनली सन ऑफ रामानंद, ये राम जो है वो रामानंद का ओनली सन है, तो इसको ये रामानंद देते हैं इसको, ये भी प्लस है क्योंकि मेल है ये। ओनली सन ऑफ किसका फादर इन लॉ, रीना का, ठीक है, रीना, रीना बोल रही है ना ये, तो क्या बोल रही है, only son of my father in law, तो फादर इन लॉ हुआ मतलब ये इसकी वाइफ हो गई ना, तभी इसका फादर इन लॉ हुआ ये, तो ये कौन बोल रही है, रीना, रीना इसको माइनस साइन देते हैं, ठीक है। Then how is Piyu who is the sister of Anjali, अब पीयू क्या है, ये पीयू है, ये अंजलि की सिस्टर है, ये रिलेटेड टू रामानंद, रामानंद से क्या रिलेशन है इसका, तो ये रामानंद रहा, ये टू जनरेशन का गैप है ना, ये फादर का आ गया और ये ग्रैंड डॉटर का आ गया, तो ये कौन सी होगी, ग्रैंड डॉटर होगी, ठीक है, तो ऑप्शन सी सही आंसर है।
The sides of a triangle are in ratio of three to five to seven and the perimeter is thirty centimeter. Then the length of the greatest side of the triangle in centimeter. तो ग्रेटेस्ट साइड कौन सी है यहाँ पे हमारे पास, रेशो से ही पता लग रहा है। जैसे देखो यहाँ पे ये थ्री के रेशो में ये फाइव और सेवन, तो सेवन की रेशो वाली ग्रेटेस्ट है ना, तो सेवन को ऊपर लिख लो, डिवाइडेड बाई टोटल अमाउंट कितना है ये, सात और पाँच बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और किसके टोटल इसका पेरीमीटर कितना है तीस है ना, तो तीस से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ गया, आ, दो से जाएगा और चौदह आ गया, मतलब ऑप्शन सी सही आंसर है। अभी ये डायरेक्शन दी है क्वेश्चन नंबर 86 टू 90, तो इसमें भी हमने डायरेक्शन वाला कंसेप्ट लगाना है। तो पहले डायरेक्शन के लिए एक सिस्टम बना लेते हैं, जैसे ईस्ट हो गया, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो सबसे पहले क्या बोला हमारे पास, a person starts walking from point B in east direction and walks seven metre to reach point B. तो मान लो पॉइंट बी यहाँ पे सेंटर पे मान लेते हैं, पहले सेंटर पे कोई आदमी है पॉइंट बी पे, ठीक है, यहाँ से चलता है वो डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में, ईस्ट डायरेक्शन में चलता है, and walk seven metre to reach point B. East में चलता है सेवन मीटर, मान लो सेवन मीटर यहाँ है, ये सेवन लिख दिया यहाँ पे, यहाँ पे वी पॉइंट पे पहुंच गया, ठीक है। From point V he takes a right turn, तो राइट टर्न कौन सी होगी, ये होगी ना राइट टर्न, और कितना चला, पाँच metre to reach point X, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे पाँच मीटर आ गया, ये पॉइंट एक्स आ गया हमारे पास। From point X he starts walking nine metre north to reach point K. अब नॉर्थ की तरफ चला ये वापस किसी पॉइंट के पे पहुंचने के लिए, तो ये यहाँ से टोटल गैप कितना आ गया, नाइन, ठीक है, ये पॉइंट के है। उसके बाद कहाँ गया ये, he takes left turn and walks twelve metre to reach point Z. Left turn लिया उसने, तो लेफ्ट कहाँ पे होगा, इस साइड को ना, नीचे को होगा ना लेफ्ट, और कितना चला, बारह मीटर चला, तो ये सात मीटर है, तो बारह मीटर कहाँ होगा, इससे नीचे होगा ना, ये सात है और पाँच मीटर नीचे होगा बारह, ठीक है। तो यहाँ पे कोई पॉइंट आ गया Z. He starts walks, he starts and walks eight metre in north direction to reach at point P. तो पॉइंट पी पे पहुंचा, अब देखना पॉइंट पी पे पहुंचा ये कितना, एट मीटर चल के, तो ये आठ मीटर आ गया, ये टोटल आठ मीटर है पॉइंट पी पे। Now he takes left turn and walk six metre to reach point A. तो अब इसके लेफ्ट में कौन सा, इसका मुंह इस साइड है ना, इस साइड चला हुआ है, तो इसके लेफ्ट इस साइड होगा ना, तो ये ये पाँच है तो ये एक ऊपर होगा, यहाँ पे एक होगा, ये पाँच होगा, तो टोटल छः हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहुंचा लास्ट में ये, ये कौन सा पॉइंट है, पॉइंट ए, ये पॉइंट ए है। अब हमने क्वेश्चन देखने हैं।
तो क्वेश्चन क्या है पहला, if point G is north of point A and east of point Z. अब मान लो यहाँ पे पॉइंट जी है कोई, ठीक है, वो नॉर्थ ऑफ पॉइंट ए है, ए के नॉर्थ में है और जेड के ईस्ट में है, ए के नॉर्थ में मतलब ए के इस डायरेक्शन में है ना, और जेड के ईस्ट में, तो ये है, ये पॉइंट जी, ठीक है, ये ए के नॉर्थ डायरेक्शन में है और जेड के ईस्ट डायरेक्शन में है। Then what is the shortest distance between point G and point K. तो पॉइंट जी और पॉइंट के के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा होगा, ये होगा ना शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है। मतलब अब ये कितना है, छः है ना टोटल, ये यहाँ से, और ये टोटल बारह था, ये बारह था ना यहाँ से यहाँ तक, तो कितना बचा, छः बचा ना, तो ऑप्शन में छः देखते हैं, ये है ऑप्शन सी छः मीटर। अगले में क्या है, in which direction point A with respect to point B, B के रिस्पेक्ट में ए किस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो वो देखते हैं हम। अब बी कहाँ पे पॉइंट, ये बी है पॉइंट, तो बी के रिस्पेक्ट में ए किस डायरेक्शन में है, तो ए ईस्ट और साउथ के बीच में है, तो साउथ ईस्ट होगा ना, तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी सही है, साउथ ईस्ट, ठीक है। एटी एट क्वेश्चन क्या है, what is the shortest distance between point K and point A. Point K और ए के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है, मिनिमम दूरी क्या है। तो पहले पॉइंट ए देखते हैं, पॉइंट ए कहाँ पे है, ये पॉइंट ए, और के कहाँ पे है, पॉइंट के ये है, ठीक है। तो इसके बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ये होगा, ये होगा ना, ऐसे करके निकालेंगे इसको। अब ये हमको पता है कि ये टोटल आठ है, आठ लिख लिए इसको, और ये कितना है, ये छः है, ठीक है। तो के ए क्या निकलेगा, के ए क्या होगा, अंडर रूट ऑफ आठ का स्क्वायर जमा छः का स्क्वायर, तो क्या होगा चौंसठ जमा छत्तीस अंडर रूट सौ हो जाएगा और दस के इक्वल हो जाएगा। तो दस को देखते हैं ऑप्शन में, ये question number eighty eight option A ten metre है, ठीक है। एटी नाइन क्वेश्चन क्या, in which direction is point P with respect to point X. X के रिस्पेक्ट में पी किस डायरेक्शन में है, तो देखते हैं एक्स कहाँ पे है, पॉइंट एक्स ये यहाँ पे, ठीक है। एक्स के रिस्पेक्ट में पी किस डायरेक्शन में है, तो पी यहाँ, अब देखो यहाँ पे ना, जैसे एक्स का डिस्टेंस कितना है, पाँच है यहाँ से, और ये कितना है, ये टोटल आठ है, यहाँ से नौ है, ठीक है, और ये पाँच है, मतलब ये चार हो गया ना, और ये भी चार है, अगर ये चार है तो ये भी चार है, ठीक है। तो मतलब ये पाँच और ये चार है, मतलब ये इसके इस इस डायरेक्शन में आता है, ना कि इक्वल ही है, ठीक है। तो ये कौन सी डायरेक्शन है, देखो ये कहाँ जा रहा है, इस साइड है ना, ये डायरेक्शन ना, तो ये कौन सी है, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है। तो कौन सा ऑप्शन हुआ, option A north west.
अभी लास्ट क्वेश्चन है, if point S is midpoint between point Z and point P, then in which direction is point V with respect to point S? अब S है ना वो मिड पॉइंट है Z और P का, तो पॉइंट V जो है वो S के किस डायरेक्शन में है, तो S को पहले यहाँ पे मार्क कर लेते हैं हम। S जो है ये मिड पॉइंट है Z और P का, ठीक है, तो यहाँ पे S मार्क कर दिया। तो ये पॉइंट V के किस डायरेक्शन में, तो V पॉइंट ये है, इसके कौन सी डायरेक्शन में ये सीधे सीधे एक ही लाइन पे, तो वेस्ट डायरेक्शन में आएगा ये। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये था आपका बीएड का एंट्रेंस एग्जाम का क्वेश्चन पेपर। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ऐसी बेहतरीन वीडियोस को देखने के लिए। मिलते हैं ऐसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।